हेलो बच्चों, कैसे हो सब लोग? बढ़िया बच्चे। हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का खूब अच्छा से रिवीजन कर लिए थे और एग्जामिनेशन अब चूंकि बिल्कुल सामने खड़ा है तो आगे का रिवीजन भी हम लोग का होना चाहिए। और इस बिंदु पर हम लोग ऑफलाइन क्लास में काफ़ी बातें कर चुके थे, लेकिन अब तो काउंट फिंगर पर काउंट किया जा सकता है। What is the number of day for class for examination count किया जा सकता है। इस कंडीशंस में ज़्यादा रिवीजन को लेट करना अच्छा नहीं रहेगा। और अपन का सिलेबस भी, जो ऑफलाइन क्लास का जो सिलेबस है वो सिलेबस भी लगभग लगभग फिनिश की ओर जा रहा है, तो हम लोग को एक डीप रिवीजन का ज़रूरत है। और बच्चे, मैंने आप लोग को यूनिट बाय यूनिट कुछ अच्छे क्वेश्चन का, कुछ बेस्ट क्वेश्चन का, जो यूनिट के बेस्ट क्वेश्चन होते हैं उसका मैं आपको एक सेट भी भेज चुका हूं। तो अकॉर्डिंग टू सेट, जो मैं सेट भेजा हूं टेन यूनिट्स का बिल्कुल आपको मैं सेट भेज चुका हूं। तो अकॉर्डिंग टू सेट मैं आप लोगों का रिवीजन इलेक्ट्रो चूंकि मैं कर दिया था, तो सेकेंड यूनिट करंट से मैं आप लोग के लिए रिवीजन का क्लास लेकर के बच्चा आया हूं। तो आज का जो, अब बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको डायरेक्ट बोलूं कि आज का जो अपन का रिवीजन का जो टॉपिक्स है वो हम लोग ELECTRIC CURRENT का रिवीजन करने जा रहे हैं। और देख सक-, देख रहे हैं आप सामने स्क्रीन पर आपका है ELECTRIC CURRENT RRVISION CLASSES। तो ELECTRIC CURRENT का आज हम लोग रिवीजन करेंगे बच्चा, और ए इसका रिवीजन अपन का होगा। तो जो सेट में जो पहले शॉर्ट क्वेश्चन दिए हुए हैं, अपन का जो शॉर्ट क्वेश्चन है सेट में, सबसे पहले हम लोग उनका बारी-बारी से रिवीजन करेंगे। और बच्चे, जैसा कि मैं आप लोग को पहले कमिट कर चुका था कि आपका जो रिवीजन होगा वो अब डिजिटल बोर्ड पर होगा। तो बच्चे, मैं अब आप लोग के लिए आपके सामने मेरा डिजिटल बोर्ड बिल्कुल लगा हुआ है, आप देख रहे हैं। आप लोग के लिए मैंने एक, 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 अ, वेल इन्वेस्टमेंट मैंने किया है ताकि अब मेरे बच्चों को अब बेहतर से बेहतर क्लास मिल सके। तो बिल्कुल डिजिटल बोर्ड पर मैं आज से आप लोग का, अ, क्लास लेकर के चल रहा हूं। तो आते हैं आज का अपन का क्वेश्चन। आ, आज का क्वेश्चन क्या है? तो आज का जो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है वो है ड्रिफ्ट वेलोसिटी। आप देख लो पेज निकाल करके, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आपका है ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो बच्चा क्या होता है ड्रिफ्ट वेलोसिटी, आप बताओ मेरे को, तुम ही लोग बता दो पहले ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या होता है, बता दो तुम ही लोग क्या है ड्रिफ्ट वेलोसिटी, जल्दी से बता दो। तो <clears throat> it is defined as the average velocity with which free electrons in a conductor get drifted, get drifted in a direction opposite to the direction of applied electric field, applied electric field It is denoted by V D, और ऊपर में हम लोग ऐसे वेक्टर का साइन देते हैं। क्या मतलब, क्या मतलब बच्चा, आप अच्छा से समझना, आप अच्छा से समझना। जैसे अगर तुम बाय द वे एक कंडक्टर लेते हो, अगर बाय द वे तुम एक कंडक्टर लेते हो तो इस कंडक्टर में चार्ज तो फ्लो करेगा, बिल्कुल फ्लो करेगा, और तुम सब बच्चे जानते हो कि चार्ज अगर इधर फ्लो कर रहा है तो इलेक्ट्रॉन इधर फ्लो करेगी, राइट, तो पक्का। तो अगर इलेक्ट्रॉन इधर फ्लो करेगी तो अब इलेक्ट्रॉन का फ्लो में क्या होता है, तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है कि वो जिग जैग जिग जैग यहां से यहां तक कुत्ते काटते हुए ऐसे भागता है, क्योंकि जो जो जगह यहां पर खाली होगा उसी से ना भागेगा। बाय द वे ये जिस मेटल का बना हुआ है वो तो पूरा फिल रहेगा, वो तो पूरा भरा हुआ रहेगा, तो जो इलेक्ट्रॉन यहां से जिसको चलना है वो तो क्या करेगा, वो कैसे जाएगा, तो यहां से जहां जहां जगह, उसको फ्री इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। तो जब ये फ्री इलेक्ट्रॉन कंडक्टर से मूव करेगी तो इसका हमेशा वेलोसिटी एक जैसा होगा क्या, होगा क्या? नहीं होगा ना। क्यों नहीं होगा? कोलाइड करेगा सर, कैसे होगा? तो जब ये, ये ऐसे मूव करेगी, इस डायरेक्शन में मूव करेगी, किस डायरेक्शन में? ELECTRIC CURRENT अगर इस डायरेक्शन में मूव कर रही है तो इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में मूव करेगी। तो ELECTRIC CURRENT के अपोजिट डायरेक्शन में जब इलेक्ट्रॉन मूव करती है तो आप सोचो, खुद सोचो, ये सक्सेसिव कोलिजन है। बाय द वे यहां से यहां गया तो ऐसे गया, यहां से यहां गया तो ऐसे गया, यहां से गया तो ऐसे गया, ऐसे ऐसे कूद कूद कर भागेगा, जिगजैग मोशन में आगे भागता है, तो इसका वेलोसिटी एक जैसा नहीं रहेगा। तो फिर क्या होगा, एवरेज वेलोसिटी फाइंड कर लेना होगा। किसका? इलेक्ट्रॉन का। कहां? कंडक्टर में। कैसे? जब वो ELECTRIC CURRENT के अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है। कौन? इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन करंट के अपोजिट डायरेक्शन में जब मूव कर रहा है तो इस इलेक्ट्रॉन का जो एवरेज वेलोसिटी होगा, इसी एवरेज वेलोसिटी को हम क्या बोलते हैं बच्चा? इसी एवरेज वेलोसिटी को हम बोलते हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी। ये देख लो, यहां तुम देख लो, यहां तुम देख लो कि ए इलेक्ट्रॉन करंट ऐसे आ रही है तो इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव कर रही है। तो इलेक्ट्रॉन जब ऐसे मूव करेगी, इलेक्ट्रॉन जब ऐसे मूव करेगी तो ये इलेक्ट्रॉन का जो एवरेज वेलोसिटी होगा इसी को ड्रिफ्ट वेलोसिटी। अच्छा, हम लोग जानते हैं कि F E directly proportional to E, हम सब जानते हैं, पढ़े हो ना ये चीज, ये चीज पढ़े हो ना कि F E directly proportional to E, क्या सही बात है ना? पढ़े हो ना हम लोग ये चीज, क्या पढ़े हम लोग कि F is directly proportional to E, F is directly proportional to E, और हर प्रोपोर्शनल क्या चीज में टूटता है? तो कांस्टेंट में टूटता है, तो के इंटू ई। हाँ, ये चीज पढ़े हो ना हम लोग। अब यहां के में नहीं तोड़ना, यहां पर क्या करना, के में नहीं तोड़ना, यहां पर किस चीज में तोड़ोगे, तो यहां पर ई में तोड़ो। ये देखो ई, ई फॉर इलेक्ट्रॉन, ई में तोड़ेंगे। और नेगेटिव साइन क्यों दे रहे हो, तो नेगेटिव साइन दे रहे हो क्योंकि एफ का डायरेक्शन और ई का डायरेक्शन, ई का डायरेक्शन किधर हो जाएगा, तो जो करंट का डायरेक्शन होता है वही ई का डायरेक्शन है।
और ई का डायरेक्शन किधर हो जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन ऐसा है, दोनों का डायरेक्शन चूंकि अपोजिट है और अपन का फिजिक्स में इसी अपोजिट डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए माइनस साइन का इस्तेमाल करते हैं। और F is equal to Newton साहब क्या बता चुके हैं, तो एफ इज इक्वल टू बता चुके हैं कि एम इंटू ए, तो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, हाँ क्या हो जाएगा, तो देखो आप अच्छा से तुम ध्यान देना, आप क्या यहां पर पढ़े, आपने पढ़ा कि F is equal to M A और F is equal to minus E E. तुमको दिख रहा है, दिक्कत हो रहा है, चलो हम लोग दूसरा कलर ले लेते हैं। हाँ यही तो हम लोग को यहां पर आराम है। तो माइनस ई ई, अब अगर दोनों को तुम इक्वल कर लोगे तो M A is equal to minus E E. अब यहां से तुम जिसका मान निकालना चाहो उसका मान निकाल सकते हो। जैसे अगर ए का मान निकालना चाहोगे तो यहां से तुम ए का मान निकालो, बोलो क्या हो जाएगा, ए इज इक्वल टू तो minus E E by M हो जाएगा ना। किसका वैल्यू निकल गया, किसका वैल्यू निकल गया, ए का वैल्यू निकल गया। और जब ए का वैल्यू निकल गया तो तुम अब आराम से ड्रिफ्ट वेलोसिटी का मोशन का फॉर्मूला यूज करो। क्या होता है, तो v is equal to U plus A T, U plus A T. U का वैल्यू जीरो, ए का वैल्यू, तो ए का वैल्यू हो गया माइनस ई ई बाई एम और टी। ये हो गया drift velocity. Drift velocity is equal to minus E E T by M, ये हो गया आंसर। और बाय the way तुम इसी को अगर मोड में डाल दो तो वेक्टर का साइन हट जाएगा, तो हो जाएगा E E T by M. उम्मीद करें ड्रिफ्ट वेलोसिटी समझ में आ गया पक्का। चलो बहुत अच्छा शॉर्ट क्वेश्चन है, ऐसे निकलते चलो। अब आते हैं अगला टॉपिक अपन का है मोबिलिटी। अगला टॉपिक अपन का है मोबिलिटी। बोलो क्या होता है मोबिलिटी, किसको बोलते हैं, जल्दी से बता दो। तो mobility is a charge carrier. सबसे पहले तो ये ध्यान दो कि मोबिलिटी क्या है, चार्ज कैरियर है। किसको बोलते हैं चार्ज कैरियर? कैरियर का मतलब क्या होता है, तो साइकिल में कैरियर लगाते हो, साइकिल के पीछे में कैरियर होता है, होता है। क्या काम है उसका, उस पर सामान को रखना, सामान को रखना काम है उस पर, उस पर किसी हम लोग लोड को रखते हैं। तो चार्ज कैरियर का मतलब क्या हो गया, जो चार्ज को अपने में रखता हो। तो ये बात है, mobility is a charge carrier is the ratio. और इसका मैथमेटिकली हम लोग इसको कैसे एक्सप्लेन करते हैं, तो इज द रेशियो, किसका किसका रेशियो है, तो ए रेशियो है ड्रिफ्ट वेलोसिटी का। ड्रिफ्ट वेलोसिटी को वीडी से रिप्रेजेंट करते हैं और ELECTRIC CURRENT को ई से रिप्रेजेंट करते हैं। ये दोनों का जो रेशियो है, इसी दोनों रेशियो को हम लोग क्या बोलते हैं, मोबिलिटी कहते हैं। फिर से ध्यान दो, सबसे पहले तो बता देना कि मोबिलिटी है क्या। तो मोबिलिटी चार्ज कैरियर है, चार्ज को अपने में जमा करके अपने ऊपर रखने वाले चीज को हम मोबिलिटी कहते हैं। ये मोबिलिटी है, चार्ज कैरियर है। अब मैथमेटिकली कैसे इसको हम लोग एक्सप्लेन करेंगे, तो इसको मैथमेटिकली एक्सप्लेन करेंगे कि this is the ratio of what is VD. VD क्या है बच्चा? तो वीडी है ड्रिफ्ट वेलोसिटी, और बोलो ई क्या है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड। ड्रिफ्ट वेलोसिटी और इलेक्ट्रिक फील्ड, इन दोनों का जो रेशियो होता है इसी को हम लोग बोलते हैं मोबिलिटी, जिसको म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। इसका मतलब हो गया बच्चा म्यू इज इक्वल टू हो गया वीडी बाई ई। और अभी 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 तुम वीडी का, बिल्कुल अभी तुम वीडी का पढ़े थे फॉर्मूला, क्या वीडी का फॉर्मूला पढ़े हो? तो वीडी का फॉर्मूला पढ़े हो E E T by M. VD का फॉर्मूला तुम पढ़े हो E E T by M, तो इसके बदले पुट कर दो, इसका मतलब म्यू इज इक्वल टू हो जाएगा E E T by M, और ए नीचे वाला ई तो रहेगा और तुम्हारा ई ई कैंसिल हो गया और म्यू इज इक्वल टू आ गया ई टी बाई एम। इसका यूनिट क्या होता है? तो इसका यूनिट होता है मीटर स्क्वायर पर वोल्ट पर सेकेंड। याद हो गया, metre square per volt per second. Objective के लिए ये अच्छा यूनिट है, बहुत सारे बच्चे इस यूनिट में फंसते हैं। तो ऑब्जेक्टिव, जो बच्चे ऑब्जेक्टिव का साथ साथ तैयारी करते चल रहे हैं, आपका ऑब्जेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंस है। इस बार बहुत सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में आ रहे हैं, आपको पता ही है कि आपका जो सेट ग्रुप वन जो रहेगा वो ऑब्जेक्टिव रहेगा और बहुत लंबा ऑब्जेक्टिव आपका है, 35 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव है, तो बिल्कुल आप एकदम से ध्यान रखना। और ऐसे ऑब्जेक्टिव में एक क्वेश्चन आने का बहुत चांसेस रहता है, तो याद कर लो मेरे साथ साथ, metre square per volt per second, SI unit of mobility, metre square per volt per second. बहुत अच्छा, चलो अगला क्वेश्चन आते हैं। रिलैक्सेशन टाइम क्या है? रिलैक्सेशन टाइम हमको जरा तुम लोग समझा दो, कोई बताओ क्या है रिलैक्सेशन टाइम? तो नाम ही है रिलैक्स। रिलैक्स कब होते हो? जब तुम रेस्ट में होते हो, सर थोड़ा रिलैक्स कर लेते हैं, पढ़ते पढ़ते जब तुम थक जाते हो, दो चार पांच क्वेश्चन कंटिन्यूअस अगर तुम बना गए, एक दो घंटा तुम कंटिन्यू पढ़ गए, जब कुछ हम और करने के लिए बोलते हैं तो बोलते हैं सर थोड़ा सा रिलैक्स हो लेते हैं। रिलैक्स होने का मतलब थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं, रेस्ट को ही हम लोग अपने भाषा में क्या बोलते हैं, रिलैक्स बोलते हैं। अब यहां पर रिलैक्सेशन टाइम का क्या मतलब हो रहा है? तो यहां पर रिलैक्सेशन टाइम का मतलब हो रहा है the time interval between two successive collision. मैं बच्चा अभी तुम लोग को बताया था कि अगर बाय द वे एक कंडक्टर है, एक कंडक्टर है और इस कंडक्टर में अगर इलेक्ट्रॉन यहां से यहां जाएगी तो जैसे ऐसे नहीं जाएगी, वो क्या करेगी, एक दूसरे से टकराते हुए जाएगी, कूद कूद कर जाती है, जंप कर करके जाती है, जहां जहां जगह उसको खाली मिलता है वहां से वो ऐसे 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 कूद कूद करके बाहर निकलती है। अदरवाइज क्या होगा आपका जंप करने का क्या, ये यहां से अगर तुम अच्छा समय ना तो यहां से जाकर के यहां पर टकराया। अगर तुमको हम थोड़े से साइन चेंज करके कलर चेंज करके अगर मैं तुमको यहां बताऊं तो थोड़ा ध्यान देना, जहां जहां रेड का साइन है वहां वहां समझना कि ये टकरा रहा है, ऐसे टकरा रहा है। तो जब दो, जब एक टक्कर इनमें और इनमें, क्या मतलब कि जब एक एक इलेक्ट्रॉन यहां पर है और ये इलेक्ट्रॉन, चलो मैं दूसरे वाले को थोड़ा सा कलर चेंज कर देता हूं। अब यहां पर ये दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ यहां पर आकर के टकराया, तो टकराया तो जितना देर तक ये टक्कर हुआ, जितना देर के लिए टक्कर हुआ, वही रिलैक्सेशन टाइम है। मेरी बात समझ में आ रही है बच्चा? पक्का समझ में आ रही है? एक इलेक्ट्रॉन जब दूसरे से जाकर टकराता है तो जितना देर टक्कर, जितना देर वो टकराया हुआ रहता है उतना देर वो रेस्ट में है, फिर तो चल रहा है, फिर तो उसको चलना है। <laughs> क्या मतलब? दोनों जब टकराए हुए हैं तो दोनों रेस्ट में हैं, वो तो इलेक्ट्रॉन्स आपस में रेस्ट में हैं, और इसी को हम बोलते हैं relaxation time. And distance cover during this time is called free path, और इसी को हम फ्री पाथ कहते हैं। क्या मतलब कि time and distance cover during this time, और इस रिलैक्सेशन टाइम में जितना वो डिस्टेंस कवर करता है इसी को हम क्या बोलते हैं, फ्री पाथ कहते हैं। तो बच्चा ये सब याद ज्यादा नहीं करने का है, कॉमन सेंस से तुम समझने का प्रयास कर कि जैसे मान ले एक इलेक्ट्रॉन यहां टकराया और दूसरा एक जगह यहां पर टकराया, तो फिर उनके बीच का दूरी तो यही होगा ना। अब ये जो दूरी है यहां से यहां तक का ये जो दूरी है, इसी डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं, फ्री पाथ बोलते हैं। इसका मतलब रिलैक्सेशन टाइम, जिसको हम टाउ से रिप्रेजेंट करते हैं, बिल्कुल ध्यान देना बच्चा, ये जो ऐसे टाउ लिख रहे हो ना, ये रिलैक्सेशन टाइम है, टी के जैसा लिखाता है लेकिन टाउ के जैसा लिखाता है, रिलैक्सेशन टाइम है। तो फॉर्मूला होता है relaxation time is equal to mean free path by RMS velocity. इसको भी बच्चा तुमको याद नहीं करने का जरूरत है, अच्छा से समझ। ट्वेल्व के बच्चे हो, अभी तुमको एग्जामिनेशन में, एग्जामिनेशन के बाद जस्ट कंपटीशन में तुमको इंटर करना है। अगर हर चीज को तुम केवल याद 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 करके चलोगे, नहीं नहीं, बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जिनको याद करने का जरूरत नहीं है। अभी मैंने क्लासरूम में एक ऑपरेशन तुम लोग के लिए चलाया था कि यस, हर क्वेश्चन का तुम अस्सी परसेंट पार्ट जानते हो। हर बच्चा, खासकर जो थोड़े से अच्छे स्टूडेंट है, जो कंटिन्यूड स्टडी कर रहे हैं, वो हर क्वेश्चन का अस्सी परसेंट हिस्सा वो जानते हैं। तो तुम इसको यूज कर, डर मत, यूज करके। हम तो, मैं तो अस्सी परसेंट हिस्सा जानता हूं, है ना। खुश होकर के खूब अच्छे से ध्यान दे करके इस अपने इस पावर को तुम यहां पर क्या कर, यूज कर। अब तुम खुद समझ, नॉर्मली जो तुम टाइम निकालते हो तो क्या होता है, समय बराबर, बोलो क्या होता है समय बराबर, तो दूरी बटा चाल होता है कि नहीं, डिस्टेंस बाय वेलोसिटी होता है ना। अभी भी तो तुम यही फॉर्मूला यूज कर रहे हो। बोलो मीन फ्री पाथ क्या है, तो अभी तुमको मैंने बताया बच्चा कि ये जो कोलिजन यहां हो रहा है, ये जो कोलिजन यहां हो रहा है, ये दोनों कोलिजन के बीच का जो डिस्टेंस है उसी को फ्री पाथ बोलते हैं। तो ये फ्री पाथ क्या हो गया, दूरी हो गया कि नहीं हो गया ना। और ये समझ ले कि ये मॉलिक्यूल जब, ये जो मॉलिक्यूल है तो मॉलिक्यूल का वेलोसिटी नॉर्मल नहीं माना जाता, उसको उस वैल्यू, जैसे गैस में तुमको बताया थे क्लास इलेवन में, जब केटीजी तुमको पढ़ा रहे थे kinetic theory of gases, KTG जब पढ़ा रहे तो केटीजी में मैंने तुमको बताया था कि गैस जो मूव करते हैं वो एक दूसरे से सक्सेसिव कोलिजन के साथ आए, टकराए, फिर यहां वहां भागे, तो इनके वेलोसिटी को नॉर्मल वेलोसिटी नहीं माना जाता। इसी तरह से इलेक्ट्रॉन भी तो टकरा टकरा के गैस के जैसा ऐसे वैसे भाग रहा है, तो इसका भी वेलोसिटी को हम आरएमएस वेलोसिटी कहते हैं। तो तुम खुद सोचना, कोई भी वेलोसिटी का हो, एक तो अलग इशू है, लेकिन डिस्टेंस बाय वेलोसिटी अगर होता है तो यहां पर भी तो डिस्टेंस बाय वेलोसिटी यूज कर रहे हो। और एक अलग बात है कि इस मीन फ्री पाथ को, अलग बात क्यों है, तुमको तो क्लास इलेवन में मैं मीन फ्री पाथ पढ़ा रखा हूं कि मीन फ्री पाथ को हम लेमडा से रिप्रेजेंट करते हैं और आरएमएस वेलोसिटी को हम वी आरएमएस लिखते हैं, और फॉर्मूला हो गया कि tau is equal to lambda by V RMS. तो बच्चा हम उम्मीद करें कि आपको समझ में आ गया है पक्का। अब अगला क्वेश्चन अपन का आ रहा है, relation between, relation between drift velocity, relation between drift velocity and ELECTRIC CURRENT। बताइए, ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी और ए ELECTRIC CURRENT, ड्रिफ्ट वेलोसिटी बोले तो वीडी, ELECTRIC CURRENT बोले तो आई, ये वीडी और आई के बीच में क्या रिलेशनशिप है? अगला क्वेश्चन आपका यही है कि बताइए ड्रिफ्ट वेलोसिटी ELECTRIC CURRENT के बीच में क्या रिलेशनशिप है। तो बच्चा सबसे पहले तो आप फिगर में आ लीजिए, ये फिगर कोई नया फिगर नहीं है, पहले तो मैं आपको बता दूं, अभी जिस फिगर का चर्चा हम लोग कर रहे थे उसी फिगर में केवल सर्किट को मैंने जोड़ दिया है। क्या है, एक कंडक्टर है, एक कंडक्टर है, हाँ एक कंडक्टर हो गया। अब इस कंडक्टर से क्या हो गया, करंट को, कंडक्टर का लेंथ एल है, पहले आप ध्यान दीजिएगा, इसे करंट को फ्लो करा दिया जा रहा है ऐसे, तो नो डाउट इसका ड्रिफ्ट वेलोसिटी हो जाएगा ऐसे। ये जो कंडक्टर मैं ले रहा हूं उस कंडक्टर का एरिया बाय द वे ए है, और इसको क्या कीजिए कि आप सर्किट बना दीजिए, ऐसे ऐसे करके सर्किट बना दीजिए, तो इसे करंट फ्लो करेगा, ये प्लस हो जाएगा माइनस होगा, आप सभी बात को जानते हैं, बड़ा वाला डंडी प्लस होता है, छोटा वाला माइनस होता है, और इसे करंट फ्लो हो रहा है, सॉरी, तो आप थोड़ा सा यहां पर, आप यहां पर करंट को ऐसे फ्लो करा, हाँ ठीक है, सब, सब कुछ अच्छा है, ठीक ठाक है। तो आप ए, ए करंट को हमने ऐसे फ्लो किया, सही है, सब कुछ सही। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऐसे, तो बस जितना यहां पर जो, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड बन रहा है, by the way electric field, यही बात मैंने लिखा कि जो लेंथ मैंने लिया वो एल है, एरिया फॉर सेक्शन ए है, इलेक्ट्रिक फील्ड ई है, जो हम करंट फ्लो करा रहे हैं वो आई है। तो सबसे पहले तो हमको आप ए बता दीजिए। अब मैं इस फिगर को बेटा यहां पर आपको मिटा दूं, थोड़ा सा आपको ए हो जाएगा, हाँ दिखने लगेगा, क्योंकि सारा चीज तो यहां पर बना हुआ है। बहुत अच्छे। तो फिर बता दीजिए कि इस कंडक्टर का सबसे पहले तो वॉल्यूम कितना हो जाएगा, तो volume is equal to area into height. अब हाइट का मतलब लेंथ होता है, तो area into length, volume is equal to area into length. सबसे पहले वॉल्यूम निकाल लीजिए और मान लीजिए कि per unit volume number of electron N है। क्या मतलब, यूनिट वॉल्यूम पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एन है, और आपने जो कंडक्टर लिया उसका वॉल्यूम कितना है, तो ए एल है। तो ए एल वॉल्यूम पर कै गो इलेक्ट्रॉन होगा, तो एन ए एल। एक इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है, तो ई। आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं, तो आपके पास है एन ए एल, तो कितना चार्ज हो जाएगा, तो ई इंटू एन ए एल।
आपको चार्ज पूरा पूरा का पूरा पता चल गया। N A L into L है, ध्यान दीजिएगा, N A L into E कितना पता चल गया, N A L into E क्या पता चल गया, चार्ज पता चल गया। चलिए, जब चार्ज पता चल गया, जब आपको यहां पर चार्ज पता चल गया बच्चा, तो अब आप क्या निकाल लीजिए, तो अब आप निकालिए सबसे पहले टाइम। क्या होता है, distance by time, sorry distance by velocity, time नहीं, डिस्टेंस बाय वेलोसिटी। डिस्टेंस कितना, तो एल, एल डिस्टेंस है, वेलोसिटी कितना, तो वी डी। आपको टाइम भी पता चल गया, करंट निकालना है आपको। क्या होता है, current is equal to charge by time. बोलिए बोलिए चार्ज कितना था, आप देख लीजिए, एन ए एल ई, यही चार्ज है, है ना, कितना है, तो एन ए एल ई। और टाइम कितना है, अभी आप टाइम निकाले हैं, L by V D, L से एल कट गया, वी डी जंप करके ऊपर चला जाएगा, तो I is equal to N A E V D, this is the relation. और आपको मैं एक बात बताऊं, नंबर कांस्टेंट है, नंबर बदलेगा क्या? अपने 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 नंबर बदल जाएगा, बहुत पीटेंगे, कहां जा रहे हो, गलत जगह नहीं जाओ, नहीं चेंज होगा। एरिया, कंडक्टर का एरिया चेंज हो जाएगा क्या? नहीं नहीं, तुम्हारा कंडक्टर पक, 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 अपने अपने, अरे मेटल है बाबा, नहीं चेंज होगा। <laughs> ई का वैल्यू नहीं, कभी नहीं, 1.6 point six into ten to the power minus nine. Change होने वाला चीज है ये ड्रिफ्ट वेलोसिटी, तो इसका मतलब ये पूरा का पूरा कांस्टेंट हो गया। तो I proportional V D, this is the relation between current and drift velocity. तो चलिए फटाफट हम लोग निकलते चलिए, हाँ लीजिए। <laughs> एक, एक टॉपिक्स है करंट डेंसिटी। करंट डेंसिटी क्या है, जे से रिप्रेजेंट करते हैं। Ratio, current density is the ratio of current by area. Per unit area पर जो करंट का अमाउंट होता है उसी को हम करंट डेंसिटी कहते हैं। पर यूनिट एरिया पर अमाउंट ऑफ करंट, इकाई क्षेत्रफल पर जितना विद्युत धारा किसी कंडक्टर पर फ्लो करती है, यूनिट एरिया से जितना कंडक्टर का, जैसे बाय the way आप एक कंडक्टर ले लो, इस कंडक्टर का एरिया बाय the way ए है और करंट फ्लो हो रहा है आई, तो बच्चा, बच्चा ए एरिया से कितना करंट फ्लो हो रहा है? आई। तो यूनिट एरिया से कितना करंट फ्लो होगा? आई बाई ए। इस यूनिट एरिया से, इस कंडक्टर के ये पूरा का पूरा ए एरिया से अगर इसका एरिया ए है तो जो करंट फ्लो हो रहा है उसका अमाउंट कितना है? तो आई है। तो बोलो इसका यूनिट एरिया से कितना करंट फ्लो करेगा? तो यूनिट एरिया से करंट फ्लो करेगा आई बाई ए, और इसी को हम कहते हैं करंट डेंसिटी, जिसको जे से रिप्रेजेंट करते हैं। बोले तो J is equal to I by A. उम्मीद करें समझ में आया। चलो बहुत अच्छा। अभी अब इसको और आगे तुम तोड़ सकते हो। बोलो करंट इज इक्वल टू क्या होता है? बोलो आई बाई ए। तो करंट इज इक्वल टू क्या होता है? तो charge by time. Current is equal to I is equal to Q by T, यही होता है ना। अब यहां पर अगर तुम क्यू बाई टी पुट कर दो तो एक जे का नया फॉर्मूला और हो जाएगा, एक क्यू बाई टी रहेगा और ए हो जाएगा। अब क्यू इज इक्वल टू और क्या होता है? तो N E, quantization of charge में पढ़े हो ना, Q is equal to N E. तो यहां पर अगर एन ई पुट कर दो तो एन ई बाई टी, ये सारा का सारा फॉर्मूला तुम्हारा ड्रिफ्ट वेलोसिटी का हो गया। तो तुम जितना use N E by A T, जितना तुम यूज कर दोगे, जितना तुम यूज करते जाओगे उतना अच्छा है एन ई बाई ए टी। अब बताओ इसका यूनिट क्या हो जाएगा? तो एम्पियर पर मीटर स्क्वायर। तुम खुद सोचो क्या आया था, तो आई बाई ए, यही ना आया है फॉर्मूला आई बाई ए। तो बोलो आई का क्या होता है? आई का क्या होता है? एम्पियर। और एरिया का क्या होता है? क्या होता है जल्दी बता दो, तो मीटर स्क्वायर। इसका मतलब हुआ कि एम्पियर पर मीटर स्क्वायर। इसका डायमेंशन अपने से सोच लो, इसका डायमेंशन क्या होगा, अपने से सोच लो क्या होगा डायमेंशन, क्या होगा डायमेंशन। तो तुम खुद सोचो क्या होता है, करंट का क्या होता है? तो एम्पियर, ये तो यूनिट, इसका क्या होता है? तो metre square, ampere पर मीटर स्क्वायर। तो बोलो डायमेंशन क्या हो जाएगा? तो एम्पियर का तो एम्पियर ही रहेगा, और मीटर का क्या हो जाएगा? तो एल टू हो जाएगा, मीटर और उस, होगा ना, और स्क्वायर है तो हम इसका मतलब हो गया ए एल माइनस टू। तो बच्चा ये सब थोड़ा सा ध्यान रखना क्योंकि ऑब्जेक्टिव के लिए ये सभी चीजें बड़ा इंपॉर्टेंस होती है। अब हम लोग आते हैं कि बताओ क्या रिलेशन है between current density and drift velocity. Current density और ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बीच में क्या रिलेशन है? करंट डेंसिटी और ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बीच में क्या रिलेशन है? तो अभी अभी हम लोग पढ़े हो कि I is equal to N E A V D. नहीं दिख रहा है, चलो बहुत अच्छे। आई, हाँ ऐसे बताना चाहिए N E A V D. अब ए को क्या करो, बाई में ला लो, तो I by A is equal to N E V D. और इसी आई बाई ए को हम क्या बोलते हैं, जे बोलते हैं। आई बाई ए को हम क्या बोलते हैं, तो जे कहते हैं। इसका मतलब हो गया कि J is equal to N E V D. अब बच्चा तुम जानते हो ना, यहां पर एन भी कांस्टेंट है और ई भी कांस्टेंट है, इसका मतलब J proportional V D. A relation है करंट डेंसिटी और ड्रिफ्ट वेलोसिटी के बीच में यही रिलेशन है, जे प्रोपोर्शनल वी डी। यहां पर बताएं ना कि यहां पर क्या है, तो एन ई और वी डी, एन ई दोनों क्या है, कांस्टेंट है, तो वेरिएबल क्या हो गया, वी डी हो गया। इसका मतलब है कि जे प्रोपोर्शनल वी डी। उम्मीद करें बच्चा समझ में आ रहा है, पक्का एक एक चीज समझ में आ रहा है, बोर्ड का मजा मिल रहा है, बहुत आराम है ना, ना मिटाने का झमेला है ना कुछ है, और ये सभी चीजें तुम्हारे पास बिल्कुल हमेशा के लिए एक बना हुआ भी रह जाएगा। अब आओ ये देख लो, मैं फिर वही पुराना बात बता रहा हूं, पुराना डायलॉग दे रहा हूं। ओम साहब हैं, बिल्कुल ELECTRIC CURRENT के भगवान हैं, बहुत दिनों तक तो इनको एकदम ही प्रभु माना गया, हाँ, इन्हीं के रूल को फंडामेंटल रूल माना जाता था, तो इनका आशीर्वाद ले लो। आते हैं ओम्स लॉ। क्या है ओम्स लॉ? क्या है? बहुत बचपन का चीज है कि भी प्रोपोर्शनल आई, ये ओम्स लॉ है। क्या है ओम्स लॉ? ओम का नियम है कि अगर बाय the way आप एक सर्किट ले लो, इस सर्किट से अगर आप करंट फ्लो करा रहे हो आई और पोटेंशियल है भी, तो ओम साहब ने रूल दिया कि बाय the way अगर एक टर्मिनल को यहां मान ले, एक टर्मिनल को यहां मान लेते हैं, और ये दोनों टर्मिनल के बीच से करंट कितना फ्लो हो रहा है, I current flow हो रहा है, तो इन्होंने कहा कि this flowing current is directly proportional to V. क्या बोले, समझ में आ रहा? अगर इसी को तुम ऐसे लिखो तो, तो भी प्रोपोर्शनल आई कह सकते हो। तुम सब जानते हो कि this proportional break in a constant and this constant is represented by R, और रूल हो गया, ओम का नियम हो गया V is equal to I R. इसमें ज्यादा टाइम मैं वेस्ट नहीं करूंगा, बहुत जूनियर विंग्स का मामला है। सबसे पहले क्लास टेन में तुम ओम्स लॉ पढ़ चुके हो कि V is equal to I R, this potential difference is directly proportional to flowing current. जो धारा प्रवाहित हो रही है, दो टर्मिनल्स के बीच में जो धारा प्रवाहित हो रही है वह धारा विभवांतर का पोटेंशियल डिफरेंस का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। सो भी प्रोपोर्शनल आई या आई प्रोपोर्शनल भी, और प्रोपोर्शनल कांस्टेंट में टूटता है तो V is equal to I R. अब इस आर को हम क्या बोलते हैं, इस आर को क्या बोलते हैं बच्चा, जल्दी से बता दो, रेजिस्टेंस, प्रतिरोध कहते हैं। रेजिस्टेंस क्या होता है? रेजिस्टेंस, नॉर्मली रेजिस्टेंस का क्या मतलब समझते हो? ऐसे आगे जाओगे तो मैं बताऊंगा। रेजिस्टेंस का मतलब होता है कि ये जो तुम मेटल लिए हो, ये जो मेटल लिए हो, मेटल क्या चीज का हो सकता है? कॉपर का हो सकता है, एल्युमिनियम का हो सकता है, अ, चांदी का हो सकता है, सिल्वर का हो सकता है, बहुत सारे चीजों का हो सकता है, लोहा का हो सकता है। तो तुम खुद सोचो कि ये सारे का जो डेंसिटी होगा, डेंसिटी का मतलब क्या होता है? डेंसिटी का मतलब होता है कि ये किस मॉल-, कितने मॉलिक्यूल्स इसमें हैं, और उन मॉलिक्यूल्स का क्या कैरेक्टर है, थोड़ा सा ये इसको डेंसिटी, तो क्या सब सेम डेंसिटी का होगा क्या? नहीं, सब सेम डेंसिटी का नहीं होगा, कुछ मुलायम होगा। मुलायम होने का मतलब है कि थोड़ा सा उसमें कोई बीच का डिस्टेंस थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा होगा, जैसे एल्युमिनियम से भी ज़्यादा मुलायम चांदी है तो वो क्या होता है, फ्लेक्सिबल हो जाता है, वो थोड़ा मुड़े उड़ेगा। तो तय बात है, अब मुड़ेगा इसका मतलब है कि उसमें जगह थोड़ा ज़्यादा खाली है तो करंट उसमें तेजी से भागेगा, लेकिन जिसमें ज़्यादा जगह नहीं खाली वो ऐसे उसको कूद कूद के भागना पड़ेगा, ऐसे कूद कूद के तो सब में भागना पड़ेगा, लेकिन कोई ज्यादा रोकेगा कोई कम रोकेगा, किसको? धारा के प्रवाह को। इसका मतलब है कि रेजिस्टेंस हो गया कि जो ELECTRIC CURRENT फ्लो हो रही है उसमें जो विरोध उत्पन्न हो रहा है, जो रजिस्ट उत्पन्न हो रहा है, जो अपोजिंग फोर्स लग रहा है, जो विरोधी बल लग रहा है, इसी को हम क्या बोलते हैं? रेजिस्टेंस कहते हैं। चलो ये सभी चीजें तो बहुत पहले का चीज है, शायद जानते हो एग्जाम के टाइम में इसको मैंने यही बात बताया, यही बात मैंने बताया कि अगर तुम बाय the way, अगर बाय the way यहां पर तुम ये रेजिस्टेंस है, करंट हम आई फ्लो करा रहे हैं, पोटेंशियल डिफरेंस अगर ये दोनों टर्मिनल के बीच का अगर पोटेंशियल डिफरेंस भी है, तो हम यहां पर तुमको एक टेबल दिए, इससे भी तुम समझ सकते हो कि ये V is equal to I R। अब यहां से तुमको जो निकालना होगा तो आई निकालना होगा तो V बाई आर, देखो V बाई आर। यहां से अगर तुमको आर निकालना है, ए अगर आर निकालना है तो हो गया V और ए बाई हो गया और ए आई। तो एक कोई बड़ा बात नहीं है ट्वेल्व के बच्चों के लिए, बस एक बताया गया, थोड़ा इंटरेस्ट आता है कि ये V I इंटू आर होता है, अगर आई लेना है तो V बाई आर हो जाएगा, और यहां से अगर ये आर लेना है, थोड़ा सा मैं मिटा दूं तो तुमको शायद ज़्यादा, मिटा दूं तो तुमको शायद ज़्यादा यहां पर समझ में आएगा। <clears throat> तो अगर यहां से तुमको आर लेना है, अगर आर लोगे तो ये होगा V यहां पर और आई यहां पर, इसका मतलब V बाई आई। तो ये तुम्हें याद करने में सुविधा होगी, है ना? कोई दिक्कत है नहीं ना? पक्का ना? कोई दिक्कत नहीं है? चलो बहुत अच्छा, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर मेरे को कोई कहे कि ओम्स को वेरीफाई करो, ऐसा तुमको ओम का वेरीफाई आ नहीं रहा है, <coughs> लेकिन क्वेश्चन तो क्वेश्चन होते हैं कि अगर ओम को वेरीफाई करने के लिए कहा जाए तो, तो हम एक क्या करेंगे कि ऐसा सर्किट लेंगे। क्या क्या लगा हुआ सर्किट में? ये रियोस्टेट है, मैं रियोस्टेट के बारे में पहले बता चुका हूं। धारा नियंत्रक यंत्र, पहले क्या होता था कि सर्किट में करंट को बढ़ाने के लिए और करंट को घटाने के लिए नंबर ऑफ बैटरीज जोड़ने पड़ते थे, घटाने पड़ते थे। लेकिन आज के डेट में <clears throat> जब टेक्नोलॉजी थोड़े एडवांस हो गए तो यहां पर क्या कर दिया गया, यहां पर रियोस्टेट लगा दिया गया। अब ये रियोस्टेट क्या कर रहा है ना कि अब इनको सेल्स को ज्यादा सेल्स, यहां पर देखो दो तीन चार सेल जुड़ा हुआ है, तो अब सेल्स को घटाने बढ़ाने का जरूरत नहीं है, बस ये यहां से यहां तक स्पीड कर जाएगा, यहां से यहां तक, और अमाउंट ऑफ करंट घट जाएगा बढ़ जाएगा, इसको रियोस्टेट कहते हैं। ये देखो रियोस्टेट का जो एग्जैक्ट फिगर होता है ऐसा होता है, इसलिए मैंने तुमको ये रियोस्टेट। अब देखो ये क्या करता है, ये रियोस्टेट पे यहां देखो ये चीज, ये जो फिंगर देख रहे हो, यहां फिंगर दिखाई दे रहा, ये केवल ऐसे आगे और पीछे ऐसे केवल स्लाइड करेगा और ये करंट का जो अमाउंट होगा घट जाएगा बढ़ जाएगा। उनके लिए अब ऐसे नंबर ऑफ सेल्स को जोड़ने और घटाने का जरूरत नहीं है, रियोस्टेट होता है।
यहां पर बैटरी, नंबर ऑफ बैटरी लगा हुआ है, यहां रेजिस्टेंस लगा हुआ, उसका ये पोटेंशियल हो गया। तुमको पता होगा, नहीं तो मैं, मैं बता दे रहा हूं अभी कि जो पोटेंशियल होता है वो पोटेंशियल कैसे जुड़ा रहता है, पैरेलल जुड़ा रहता है। और यहां पर आमीटर लगा हुआ, आमीटर का काम क्या है, तो आमीटर का काम है करंट को बताना। और कैसे जुड़ा हुआ है, तो ये सीरीज में जुड़ा हुआ है। और ये कैसे जुड़ा हुआ है, यहां पर वोल्ट मीटर कैसे, मतलब ये पोटेंशियोमीटर कहो, वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर ही कह दो, कैसे जुड़ा हुआ है, पैरेलल जुड़ा हुआ है। तो बच्चा ये सब ध्यान देने का जरूरत है, ना जाने ऑब्जेक्टिव में किस मोड़ पर क्या हमसे पूछ देगा। चलो मे भी कोई बच्चे को फिगर बनाना होगा तो उनको गंदा हो जाएगा, तो मैं यहां पर ऐसे, अ, इनको मिटा दे रहा हूं ताकि उनका फिगर बाय the way बनाना होगा तो प्रॉब्लम्स नहीं होगा, राइट। तो अब तो दिक्कत नहीं है, फर्स्ट क्लास, बहुत अच्छे, तो बना लेना ऐसे। अब क्या किया कि सर्किट बना दिया। अब सर्किट से क्या किया ना, उन्होंने धीरे धीरे करंट को बढ़ाते गया, रियोस्टेट को स्लाइड करवा करके धीरे धीरे करंट को बढ़ाते गया, डाटा बना लिया, एक तरफ करंट और एक तरफ भी, ए, यहां पर रीडिंग लिया, यहां पर रीडिंग लिया, यहां पर कुछ बढ़ा करके कुछ घटा करके यहां रीडिंग लिया, पोटेंशियल का रीडिंग यहां लिया, यहां लिया, यहां लिया, यहां लिया, पांच सात दस पोटेंशियल का भी रीडिंग लिया। और जब उन्होंने ग्राफ बनाया तो ग्राफ कैसा आया, स्ट्रेट लाइन में आया, एक तरफ करंट है देख लो और एक तरफ वोल्टेज पोटेंशियल है। और इन्होंने जब ग्राफ बनाया तो ग्राफ कैसे आ रहा है, तो ग्राफ स्ट्रेट लाइन पर आ रहा है। ये स्ट्रेट लाइन का ग्राफ क्या बता रहा है, स्ट्रेट लाइन का ग्राफ बता रहा है कि आई प्रोपोर्शनल भी, ये स्ट्रेट लाइन का ग्राफ बता रहा है कि आई और भी दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जो ओम के नियम को सत्यापित करता है। ये हो गया ओम्स लॉ का वेरिफिकेशन। तो उम्मीद करें बच्चे कि आप लोग को समझ में आ रहा है, पक्का समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, कितने अच्छे हो, बहुत अच्छा। अब देखो एक्चुअली क्या है ना कि अगर मैं, मैं तो सारा क्वेश्चन एक दिन में कर दूंगा, मेरे को तो कोई समस्या है नहीं, लेकिन तुम लोग अपना देखना कि कितने अच्छे कितने क्वेश्चंस को तुम लोग कर सकते हो। तो हम लोग को बहुत हड़बड़ा करके, आ, सिलेबस को निकालने का जरूरत नहीं है, इतने ही लंबे लंबे क्लासेस को हम लोग को रखना है और, ए, जितना एक दिन में अपन का हो सकेगा उतना ही हम लोग को करने का जरूरत है। तो आई ओम्स लॉ, अब चलो ओम्स बता ही देते हैं। अब क्या है ना कि derivation of Ohm's law from first principle, कि फर्स्ट प्रिंसिपल के बेस पर आप डेराइव करके बताइए कि ओम का नियम क्या है। तो बच्चा अभी तुम पढ़े हो कि I is equal to N E A V D, देखो I is equal to N E A V D, और साथ ही साथ पढ़े हो कि V D is equal to E E T by M, हम लोग पढ़े हैं ना, ये दोनों फॉर्मूला हम लोग पढ़े हैं। हाँ, अब देखो जो मेन फॉर्मूला है, मेन फॉर्मूला क्या, E is equal to V by L, V by L, ध्यान देना V by L, unit length पर जो पोटेंशियल होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटेंसिटी कहते हैं। अब बोलो V के बदले क्या पुट करोगे, तो V के बदले पुट कर दो ना, V मतलब VD, क्या पुट कर दोगे, तो E E T by M put कर दो। तो इसके बदले अगर तुम पुट कर दोगे, और ऐसा करो ना कि यहां पर ई का वैल्यू यहां पुट कर दो, यहां पुट कर दो, तो क्या हो जाएगा, वीडी का मान तुम्हारा क्या हो जाएगा, ई टी बाई एम तो रहेगा और ई का मतलब हो जाएगा we by L, और अरेंज करके तुम लिखोगे तो तुम्हारा हो जाएगा V D is equal to E T. कहीं कुछ गड़बड़ हुआ क्या? हम्म, ई रहेगा, टी रहेगा, एम रहेगा। यूनिट लेंथ पर जो पोटेंशियल होता है उसी को हम लोग बोलते हैं ई। अब हम्म, यस ठीक है, कोई नहीं। E E T V by M L क्या निकल गया, ए वी डी का मान आ रहा है, वी डी का मान आ रहा है। तो बोलो क्या होता है करंट, क्या होता है current, current is equal to होता है N E A V D, N E A V D. तो एन ई ए तो रहेगा और वी डी का मतलब क्या पुट करोगे, तो E T V by M L, इसका मतलब हो गया N E square A T by M L into V, yes, is equal to क्या हो जाएगा आई। यहां पर थोड़ा मिस्टेक है, इस नोट्स में थोड़े मिस्टेक है, यहां पर क्या हो जाएंगे, भी हो जाएंगे, यहां पर हो जाएंगे भी, और यही भी यहां पर आ गया है, यस, अब सही हो गया है तुम्हारा। तो थोड़े से नोट्स पर तुम लोग चेक कर लेना बेटा। अब क्या करो, अब क्या करो ना कि तुम इस आई को ले आओ इधर नीचे में, इस आई को, तो एम एल ऊपर चला जाएगा, जाएगा, हम्म, जाएगा ऊपर में। मैं क्या बोला अभी, अभी एक बार देख लो, अभी तुम्हारे पास क्या है, अभी तुम्हारे पास है I is equal to, अभी तुम्हारे पास है I is equal to N E square A T by M L into V, T by M L into V. अब हम बोले कि इस आई को इधर ले आओ, तो इधर लाओगे तो we by आई हो जाएगा, तो फिर ए वाला एम एल ऊपर चला जाएगा, इधर क्या हो जाएगा एम एल चला जाएगा, और N E square A T नीचे चला आएगा, N E square A T नीचे चला आएगा, और फॉर्मूला तुम्हारा कुछ ऐसा हो जाएगा। हम उम्मीद करें समझ में आ रहा है, और तुम्हारा इक्वेशन यहां तक आ गया।
हम्म, तुम्हारा इक्वेशन यहां तक आ गया। अब एक चीज ध्यान देना, अभी तक शायद तुमको मैं बताया या नहीं बताया कि M by N E square T को हम क्या बोलते हैं, रो कहते हैं। जरा ध्यान देना इस बात को, मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि एम बाई ए, देखो M by N E square T को हम रो, देखो इसी को ऐसे लिख सकते हो M by N E square T, और यहां बच गया एल, यहां बच गया A is equal to V by I, और इसी को हम रो कहते हैं। तो हो गया rho L by A is equal, और we by आई का मतलब क्या होता है, आर। और ये जो फॉर्मूला है इसका मतलब हो गया कि R is equal to rho L by A, R is equal to rho L by A, rho L by A. और इसी को हम लोग कहते हैं, इसी को कहते हैं, आ, जहां, जहां पर रो इज इक्वल टू क्या आ गया है, तो M rho is equal to क्या आ गया, M by N E square T. इस रो को हम क्या बोलते हैं बताओ, जल्दी से बता दो, इस रो का क्या नाम है, इस रो का नाम है रजिस्टिविटी। तो हम उम्मीद करें बच्चा तुमको समझ में आ गया, पक्का समझ में आ रहा है, चलो बहुत अच्छे, बहुत अच्छे समझ में आ रहा। अब एक लास्ट क्वेश्चन आज का कर लो, आज का लास्ट क्वेश्चन तुम्हारा पूरा ओम्स निकल जाएगा कि अगर तुमको बाय the way कहेगा कि रिलेशन बताइए, relation between J rho and E. अभी तुमको रो के बारे में ज्यादा नॉलेज शायद नहीं है, नहीं है ना, कोई बात नहीं है, पढ़ते पढ़ते हो जाएगा। I is equal to क्या होता है जल्दी बता दो, N E A V D होता है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी। और बोलो V D is equal to क्या होता है, तो E E T by M होता है। चलो बहुत अच्छा, इस वैल्यू को अगर उठाकर यहां पुट कर दो तो क्या हो जाएगा, एन ई ए तो रहेगा और वी डी का मतलब हो गया E E T by M, सही बात। I is equal to, अब ऐसा करो कि जे में कन्वर्ट करने के लिए ए को इधर ले आओ, तो हो गया तुम्हारा I by A is equal to क्या बच गया, एन तो रहेगा। अब देखो एक ई यहां पर है, एक ई यहां पर है, तो ई स्क्वायर हो गया और ई टी बाई एम, और इसी को हम क्या बोलते हैं, जे बोलते हैं। तो जे इज इक्वल टू क्या हो गया, N E square E T by M. और बच्चा थोड़ा सा ध्यान देना, ध्यान देना, क्या तुम इसी फॉर्मूले को, इसी फॉर्मूले को, इस पर फॉर्मूला है क्या तुम्हारा, तो फॉर्मूला है J is equal to N E square E T by M. क्या इसी फॉर्मूला को ऐसे लिख सकते हो, E N E square T को तुम क्या करो, बाई में ला लो, इसको ऐसे लिख सकते हो क्या, ऊपर में क्या रहेगा, ई रहेगा, और नीचे में क्या हो जाएगा, M by N E square T. इससे तुमको फायदा हो गया कि इसको तुम रो लिख सकते हो, और फॉर्मूला आ गया कि J is equal to E by rho, और यही रिलेशनशिप है, यही आंसर है। और अगर इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लो तो E is equal to J into rho. तो बच्चे हम उम्मीद करें कि तुम लोग को ये पूरा समझ में आ गया, यहां तक पक्का समझ में आ रहा है, एकदम गारंटी समझ में आ गया, पक्का, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां तक मतलब ओम्स लॉ तक आज हम तुम्हारा क्लियर कर दिए हैं। एक दिन हम लोग को शॉर्ट क्वेश्चन में और लगेगा, इससे ज़्यादा क्वेश्चन अगर लेकर के चलोगे तो तुमको थोड़ा प्रॉब्लम्स होगा, क्योंकि तुमको सारा सब्जेक्ट पढ़ना है। तो हम उम्मीद करते हैं बच्चा कि तुम लोग को अपन का क्लास जो है वो, वो निश्चित ही समझ में आ रहा होगा और अच्छा लग रहा होगा। और डिजिटल क्लास होने से शायद तुम लोग को लेटर्स, अब सब कुछ फॉन्ट सब कुछ अच्छा अच्छा दिखाई दे रहा होगा। तो बहुत अच्छा से पढ़ाई करो। अब तो तुमको कोई बिल्कुल तुमको शायद अब मेरे ऊपर विश्वास हो गया कि अब तो ये कोर्स दोबारा पढ़ा देंगे और शायद बहुत अच्छा तुम्हारा हो जाएगा प्रिपरेशन। और बहुत कम ही लोग होते हैं बेटा जो इतना ज़्यादा कोऑपरेशन तुमको करेंगे। तो मैं एक बहुत अच्छा कोऑपरेशन कर रहा हूं तुमको, और हम उम्मीद करते हैं कि तुम लोग इसका हमको फ्रूट भी अच्छा दोगे। तो चलो बहुत अच्छा है कि तुमने मेरे क्लासेस को वॉच किया। और फिर भी अगर किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम्स होगा तो हर बार की भांति फिर भी मैं बोल रहा हूं कि आप इस नंबर पर nine double one zero one six three five double one, आप इस पर आप मेरे से बात कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो, चैट कर सकते हो। तुम्हें मैं, अ, तुम्हारा जो भी प्रॉब्लम्स होगा उस प्रॉब्लम्स को मैं, अ, तुम्हारा, अ, शॉर्ट आउट करूंगा और, अ, जो कुछ भी तुम्हारा डिमांड होगा उसको मैं यहाँ पर पूरा करूंगा बच्चा। तो बहुत अच्छा से तुम लोग पढ़ाई करो, फिर भी अगर कोई दिक्कत होगा, और जो बच्चे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं अभी इस तरह का बहुत सारा, अ, क्लासेस तुमको देने जा रहा हूं, तो, तो बार-बार मेरे को लिंक वगैरह भेजने का नौबत नहीं आएगा। और अपना ओपिनियन जरूर बताना कि क्लास तुम लोग को कैसा लगा। तो इसके आगे का, इसके आगे का जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन हम, आ, अगले क्लास में फिर तुम लोग के साथ लेकर के आएंगे। तब तक के लिए हैव ए नाइस डे, सब एंजॉय करो क्लास को और खूब बढ़िया से पढ़ाई करो। Okay, bye bye.